Hello students, good morning, मेरा नाम है रूपी और आज हम हिंदी का पार्ट तीन स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है मेरा बच्पन ठीके बच्चो जो मेरा बच्पन पार्ट है वो उसकी राइटर है या लेखाक है मोहंदास करमचंद गांदी तो उन्होंने अपने बच्पन के बारे में क्या लिखा है यह हम आगे इस पार्ट में पढ़ेंगे ठीके बच्चो तो सबसे पहले दिया हुआ है प्रिस्ताब नाम प्रिस्तुत पार्ट महात्मा गांधी के बच्पन से संबंदित है आईए पढ़कर उनके बच्पन के बारे में जाने पुर्वंदर से पिताजी राजस्थानिक कोट के सदस से होकर राजकोट गए पुर्वंदर एक सहर का नाम है जो की गुजरात में है ठीकर वहां से गांदी जी के जो पिताजी थे वो राजिस्थानिक कोट के सदस्य होकर कहां गए थे राजकोट में ये वी एक सहर का नाम है जो कहां है गुजरात में ठीक है बच्चो तब मेरी उम्र कोई साथ वर्सकी रही होगी गांदी जी के उमर उस टाइम कितनी थी साथ वर्स की मैं राजकोट की ग्राम पाट साला में पढ़ने भीजा गया राजकोट जो जहां पर उनकी पिता जी राइस्थानिक कोट के सदस्य वन कर गए थी तो गांदी जी भी कहां पर पढ़ते थे राजकोट में राजकोट की ग्राम पाट सालाम है ठीक है ग्राम में इस गाउं में कोई स्कूल होगा उसमें वो पढ़ते थे उस मदर्से के दिन मुझे अच्छी तरह याद है मदर्से भी बच्चों स्कूल को बोलते हैं ठीक है माश्टरों के नाम धाम भी और वंदर की भाती ही बहां की पढ़ाई के बारे में मैं क गाउं की पार्ट साला से कश्वे की पार्ट साला मैं और वहां से हाई स्कूल तक पहुंचने में मेरा बार्वा वर्ष बीत गया तब तक मैंने कभी सिक्चकों को धोका दिया हो ऐसा याद नहीं आता वच्चों फर्ष क्लास से लेके बार्वी क्लास तक का गांदी जी बोलते हैं कि मैंने कभी अपने सिक्चकों को धोका नहीं दिया ना तब तक कोई दोस्त बनाने का इस्मरण है इस्मरण मीन सोता है याद तो बार्वी क्लास तक गांदी जी के कोई दोस्त भी नहीं थे फ्रेंड भी सकते हैं पाट साला में मुझे बस काम से काम रहता था घंटा बचते ही पहुंश जाना और पाट साला बंद होते ही घर भाग जाना तो बच्चों जो गांदी जी थे वो अपनी काम से काम रखते थे जैसे स्कूल की घंटी बचती थे वो इसकूल आ जाते थे और घंटी बचत मजाक ना उडाए है डर्वी बना रहता था बच्चों इसमें हम थोड़ा सा उपर एक लाइन भूल गए हैं पहले वहां से स्टार्ट करते हैं भागना सब्द में जान बुर्च कर इस्तमाल कर रहा हूं कारण यह है कि मुझे किसी से बाते करना नहीं रुचता था कोई मेरा म मजाक ना उडाए है वी डर बना रहता था तो गांदी जी को ऐसा लगता था कि कोई उनका मजाक उडाएगा और उनको किसी से बाते करना भी अच्छा नहीं लगता था तो वह स्कूल का जैसे ही घंटा वचता था घर निकल जाते थे ठीक है वहां पर उनके कोई फ्रेंड भी नहीं थे तो वह किसी से बात भी नहीं करते थे ठीक है बच्छो समझ आया अब हम नेक्स्ट पेज पर चलते हैं हाई स्कूल के पहले ही साल की परिक्षाकाल की एक घटना उलेखनी है जब गांदी जी हाई स्कूल में पढ़ते होंगे वहां की एक घटना उलेखनी है सि सर्वे के लिए आये थे उन्होंने पहले दर्जे के लड़कों को पांस सब्द लिखवाए जो पहले लाइन में बैटे हुए थे वच्छी उनसे कितने सब्द लिखवाए पांस सब्द लिखवाए उनमें एक सब्द मैंने गलत लिखा गांदी जी ने एक सब्द गलत कि आपने गलत लिख दिया पर मैं क्यों चेतनी लगा मैं है सोच भी ना सका कि माश्टर मुझे दूसरे लड़के की स्लेट देखकर हिज़े दुरुस्त कर लेने का इसारा कर रही है हिज़े दुरुस्त मेंस होता है बच्चों बर्ग विग्र है या फिर जो माश्टर थे या की नकल ना कर सके सब लड़कों के पांचों सब्द सही निकले अकिला मैं वेवकूफ बना मेरी मूर्खता मास्टर ने मुझे बाद में बताई पर मेरे मन पर उसका कोई असन ना हुआ मुझसे दूसरे लड़कों की लकन नकल करना कभी ना आया इतने पर भी माश्टर के पृति मेरा आदर कभी घटा नहीं तो बच्चों जो वो माश्टर थे या टीचर थे वो गांदी जी को क्या इसारा कर रहे थे जो उनका एक सब्द गलत हो गया था उसको सही करने का लेकिन गांदी जी ने ऐसा नहीं किया और जब माश्टर ने बाद में उनको बताया तब भी उन्हें कुछ फर्क नहीं पड़ा क्योंकि वो किसी की चीटिंग नहीं करना चाह रहे थे ठीक है बच्चों लेकिन इसके बाद भी गांदी जी उन जो टीचर थे उनका आदर सम्मान वैसे के वैसे करते थे ठीक है मुझे दूसरे लड़कों की नकल करना कभी ना आया इतने पर्भी माश्टर के पिरती मेरा आदर कभी घटा नहीं बड़ों के दोस्त ना देखने का गुण मुझे में स्वाबाविक था जो गांदी जी थे उनमें मतलब जो किसी में दोस्त या फिर बुराईयां हैं उनको वो कभी नहीं निकालते थे और उनकी आदर या सम्मान हमीशा करते थे इन माश्टर के अन्य दोस्त भी मुझे बाद में मालूम हुए फिर भी उनके प्रती मेरा आदर जोकातों बना रहा जोकातों का मतलब होता है जैसा का जैसा बना रहा ठीक है बच्चों मैंने समझ रखा था कि बड़ों की आग्या का पालन करना चाहिए जो बे कहें भै करना चाहिए जो बे करें उसका काजी मुझे नहीं बढ़ना चाहिए काजी का मतलब होता है बच्चों नियादीस या फिर जश्टिक बोल सकतें इंगलिश में हम इसी समय के दो और प्रिसंग सदा मुझे याद रही है मुझे सादरनता स्कूली किताबों के सिवा और कुछ पढ़ने का सौक नहीं था सबक पूरा करना चाहिए क्योंकि डाट सही नहीं जाती थी माश्टर को धुका देना नहीं था इसलिए पाठ पढ़ता था पर मन अलसाता था इससे सबक अक्षर कच्चा रह जाता उस दसा में और कोई चीज पढ़ने की कहां सूच थी पर पिताजी की खरीदी हुई एक किताब पर मेरी नजर पढ़ी भय थी स्रवन पित्री भक्ती नाटक बचो गांधी जी जो थे वो पहले जादा किसी बुक पढ़ने में इंट्रेस्ट नहीं लेते थे बस जो उनकी क्लास की बुक होती थी उनको इपढ़ते थे लेकिन उन्होंने एक दिन अपने पिताजी की जो बुक थी स्रवन पित्री भक्ती नाटक उसे पढ़ने की सोची थी उससे पढ़ने की एक्षा हुई और मैं उसे बड़े चाफ से पढ़ गया उन दिनों काट के बक्से में सीसे से चित्र दिखाने बाले भी दरवाजे दरवाजे फिरा करते थे काट मीन्स होता है कुछ लकडी के बॉक्स में चित्र दिखाया करते थे और वो खांपर हर घर घर जाकर वो चित्र सभी को दिखाते थे उन से मैंने स्रेवन के अपने माता पिता को कावर में बिठा कर यात्रा की जाने का चित्र वी देखा दोनों चीजों का मुझ पर गहरा असर पड़ा मुझे स्री स्रेवन के समान होना चाहिए है भाब मन में उठनी लगा स्रवन की मृत्यु पर उसके माता पता का बलाप आज भी याद है इस ललित छंद को मैंने बजाना भी सीख लिया मुझे बाजा सीखने का सौक था और पिता जी ने एक बाजा दिला भी दिया तो बच्चो गांदी जी ने जो बुक पड़ी थी उसी को उन्होंने चित्र में भी देख लिया तो उनको वो बहुत ही अच्छी लगी ठीक है और उसको उन्होंने गा कर बोलना भी सीख लिया था उसके लिए उनके पिताजी ने उनको एक बाजा भी दिलाया था तीके? आगे दिया हुआ है इस बीच कोई नाटक कंपनी आई मुझे उसका नाटक देखनी की इजाज़त मिली तो उसी टाइम पर कोई नाटक कंपनी आई होगी मतलब उनकी इक्षा कभी समापती नहीं होती थी ठीके? वो नाटक वो बारवार देखते थे उसे बारवार देखनी को जी चायता पर बारवार कौन जाने देता? किन्तु मन में इस नाटक को सेक्डो बार दोहराया होगा हरिश्चंद्र के सपने आया करते थे हरिश्चंद्र जैसे सत्वादी सब क्यों नहीं हो जाते है दुन रहती तो बच्चों गांदी जी बोल रहे हैं कि मुझे बार बार जाने की तो परमीशन नहीं रहती थी लेकिन वो मन ही मन उसको दोहराते रहते थे तो उनको क्या सपने आने लगे उसी के हरिश्चंद्र के नाटक के और वो सोचते थे कि हरिश्चंद्र जैसे सभी सत्वादी क्यों नहीं हो जाते यह दुन रहती हरिश्चंद्र पर जैसी विपत्तियां पड़ी थी पैसी विपत्तियों को भोगना और सत्त का पालन करना ही बास्तविक सत्त है। मैंने तो मान लिया था कि नाटक में लिखी विपताई हरिश्चंद्र पर अवश्य पढ़ी होंगी। हरिश्चंद्र का दुख देखकर उसे याद कर मैं खूब रोया हूं। जो नाटक देखा था बच्चो उसे देखकर वो बहुत रोते थे। हुआ है, वो कैसे पढ़ते थे, कैसे अपनी टीचर्स की आग्या का पालन करते थे। और इसके बाद भी उन्होंने दो नाटक पड़े थे, जो कि किस किस के थे, स्रावणी के और हरिश्चंद्र के। तो इस पार्ट के राइटर कौन थे? मोहंदास करमचंद्र गांदी। ठीके बच्चो आगे कुछ सब्द ग्यान दिये हुए हैं, हम उनको पढ़ते हैं। पहले नमर पर दिया हुआ है मदर्सा, मदर्सा का हिंदी अर्थ होता है विद्धालाए, और स्कूल में हम, सॉरी बच्चो, इंग्लिश में हम स्कूल बोलते हैं, ठीके, मदर्सा या विद्धालाए को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, स्कूल, स्रैनी, स्रैनी का हिंदी अ कि आगे दिया हुआ है दुरुस्त का हिंदी आर्थ होता है सही ठीक है और इसे इंग्लिष में बोलते हैं correct ठीक है बच्छो आगे दिया हुआ है जहपू को हम इसका हिंदी यह इंग्लिश इर्थ होता है सेंफुल, आगे दिया हुआ है हिज्जे, हिज्जे का हिंदी आर्थ होता है बन्विग्रे, और इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं इस्पेलिंग, ठीक है वच्चों इंग्लिश में क्या बोलते हैं spelling आगे दिया हुआ है काजी काजी का हिंदी अर्थ होगा न्याधी और इसको इंग्लिश में बोलते हैं judge ठीक है आगे दिया हुआ है सत्वादी सत्वादी का हिंदी अर्थ होता है सच बोलने वाला और इसको हम English में बोलेंगे one who tells true, ठीक है English में क्या बोलेंगे one who tells true, आगे दिया हुआ है चाव, चाव का हिंदी अर्थ होता है रुची, और इसको हम English में बोलते हैं interest, ठीक है बच्चो, English में क्या बोलते हैं interest, आगे दिया हुआ है बिपत्ती, बिपत्ती का हिंदी अर्थ हो ये हमारे सब्द ग्यान complete होते हैं आगे next page पर चलते हैं कुछ अभ्यास प्रिश्णी दिये हुए हैं जिनको हम solve करेंगे तो first question दिया हुआ है सही उत्तर पर सही question लगाईए ठीके बच्चों यहाँ पर हमें चार option मिलेंगे जिन मैंसे जो सही होगा उस पर हम right का निशान लगा देंगे तो पहला question दिया हुआ है का नमर पर तब मेरी उम्र कोई वर्स की रही होगी आ नमर पर 6 बानमर पर 7 सा नमर पर 8 और दा नमर पर इन मैंसे कोई नहीं तो बच्चों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा बानमर पर 7 तो हम बानमर के आगे right का निशान लगा देंगे तब मेरी उम्र कोई साथ वर्स की रही होगी उस दिन मुझे अच्छी तरह याद है आ नमर पर इश्कूल दानमर पर कॉलेज सा नमर पर मदर से दानमर पर इन मैंसे कोई नहीं तो बच्छो इसका जो सही आंसर है वो सा नमर का हो जाएगा मदर से मदर से के आगे हम right का निशान लगा देंगे आगे दिया हुआ है गानमर पर उन्होंने पहले दरजे की लड़कों को सब्द लिखवाए कितनी सब्द लिखवाए आ नमर पर दिया हुआ है चार बा नमर पर पांच सा नमर पर साथ और दा नमर पर इनमे से कोई नहीं तो बच्छो कितनी सब्द लिखवाए थे पांच तो इसका जो सही आंसर है वो बा नमर का हो जाएगा और इसके आगे हम right का निशान लगा देंगे ठीक है आगे दिया हुआ है घा नमर पर दोका देना नहीं था किसको दोका नहीं देते थे गांधी जी आ नमर पर पिता बा नमर पर गुरू सा नमर पर माश्टर और दा नमर पर इनमे से कोई नहीं तो बच्चों जो हमारा सही आंसर है वो सा नमर का हो जाएगा माश्टर ठीक है उसके आगे हम राइट का निशान लगा देंगे आगे दिया हुआ है रडापर मुझे उसका देखनी की इजाज़त मिली किसको देखनी की इजाज़त मिली गांदी जी को आ नम्मर पर दिया हुआ है नाटक, बा नम्मर पर खेल, सा नम्मर पर कर्तब और दा नम्मर पर इन मैसे कोई नहीं ठीक है बच्चो तो क्या देखने की इजाज़त मिली थी नाटक तो इसका आंसर आ नम्मर का हो जाएगा और इसके आगे हम राइट का निशान लगा देंगे ठीक है बच्चो यह हमारे सही उत्तर या सही विकल्प कंप्लीट होते हैं आगे चलते हैं सेकंड कॉश्चन दिया हुआ है रिक्तिस्तानों की पूर्थी कीजिए ठीक है बच्चो हमको अब खालिस्तान बढ़ना है पहला दिया हुआ है मैं बहुत ही जहेंपू लड़का था ठीक है बच्चो इसके खालिस्तान में क्या हो जाएगा जहेंपू लड़का था आगे दिया हुआ है का नम्मर पर, खा नम्मर पर, सोरी वच्छो मैंने समझ रखा था कि बड़ों की आग्या का पालन करना चाहिए तो इसके जो सेकंड नम्मर का खालिस्तान है, उसमें क्या भर देंगे, हम बड़ों फिर आगे दिया हुआ है गानमर पर स््रेवन के सामान होना चाहिए है, भाव मन में उठने लगा तो जो हमारे गानमर का खालिस्तान है, उसमें क्या वर्रा हो जाएगा बच्चों स्रेवन घा नमर पर दिया हुआ है हरिश्चंद जैसे सत्वादी सब क्यों नहीं हो जाते तो हमारा जो घा नमर का खालिस्टान है उसमें हम क्या वर देंगे बच्चो हरिश्चंद ठीक है घा नमर पर दिया हुआ है मेरे मन में हरिश्चंद और स्रवन आज भी जीवित हैं तो पहले खालिस्तान में हरिश्चन्द हो जाएगा और दो खालिस्तान दिये हो हैं पहले में हरिश्चन्द और दूसरे में स्रवन ठीक है बच्चो ये हमारे रिक्तिस्तान भी पूरे होते हैं आगे दिया हुआ है थर्ड कॉशन, निम्न लिकित प्रिश्णों के उत्तर देजिए, तो कुछ हमको प्रिश्णी दिये हुए हैं, उनके उत्तर देना है, ठीक है, या फिर कॉशन के आंसर देना है, पहला कॉशन दिया हुआ है, बच्पन में देके नाटकों का गांधी जी पर क्या प्रिभाप पड़ा, ठीक है बच्पन में देके नाटकों के प्रिभाप से गांधी जी सत्यवादी और पित्रवक्त बन गए, ठीक है बच्पन में देके नाटकों के प्रिभाप से गांधी जी सत्यवादी और पित्रवक्त बन गए, सत्यवादी की सिक्षा उन्ह अपने बच्ट पन में देखे थे आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज पर कि दूश्रा क्वेश्चन दिया हुआ है क्छा नमर पर सत्यवादी हरिष्चंद्र नाटक देखनी के बाद गांधी जी क्या सोचा करते थे इसका अंसर वादी जी ने सोचा सवी हरिष्चंद्र जैसे सत्तवादी क्यों नहीं होते जो हरिष्चंद्र थे वो बहुती सत्तवादी थे तो गांदी जी सोचते थे कि सब लोग हरिष्चंद्र जैसे सत्तवादी क्यों नहीं होते है तो इसका आंसर हो जाएगा गांदी जी ने सोचा सवी हरिष्चछंद्र जैसे सत्तिवादी क्यों नहीं होते आगे दिया हुआ है गानमर पर गांधी जी को राष्ट पिता क्यों कहा जाता है तो इसका आझसर होगा बच्चो स्वातन्तरता आंदोलन के लिए किये गये योगदान के कारण गांदी जी को राष्ट पिता कहा जाता है बच्चों हमारी जो सौतंतता संग्रवामू की लड़ाई हुई थी उसमें गांदी जी ने वहती ही योगदान दिया है जिसके कारण हम उनको क्या बोलते हैं राष्ट पिता ठीक है राष्ट के पिता कहलाते हैं यह हमारे प्रिश् से हमको मिलते जुलते सब्द लिखना है ठीक है समानार तक पहला दिया हुआ है का नमर पर विपत्ति विपत्ति को बच्छों परिशानी भी बोलते हैं ठीक है विपत्ति को क्या बोल सकते हैं हम परिशानी आगे खानार पर दिया है काजी का समानार तक सब्द हो जाएगा नि मरपर चौन का हिंद्ध का समानार्थ प्रिया धिया हुआ है दुरुस्त समानार्थ को जाएं सौषी ठीक वाजू ये हमारे समानार्थ सब्द केंप्लीट होते हैं आगे दिया हुआ है दूसरी कॉशन, दियेगा सब्दों में दो-दो परियावाची सब्द लिखिए, अब कुछ हमको सब्द दिये हुआ है, जिनके हमको दो-दो परियावाची सब्द लिखना है, ठीक है बच्चो, पहला दिया हुआ है उम्र, उम्र को बच्चो हम आयू ब प्राथा या फिर सवेरा ठीक है सुबह को हम प्राथा भी बोल सकती है और सवेरा भी विद्यारती आगे दिया हुआ है विद्यारती विद्यारती को हम चात्र भी बोल सकती है और सिस्षी भी बोल सकती है ठीक है बच्चों आगे दिया हुआ है लड़का लड़का को हम बालक भी बोल सकते हैं और बच्चा भी बोल सकते हैं तो लड़का के प्रयावाची क्या हो जाएंगे बालक और बच्चा ठीक है बच्चो यह हमारे सब्द बोद भी complete होते हैं इसी के साथ यहां पर हमारा chapter भी complete होता है ठीक है बच्चो मुझे उम्मीद है आप सभी को बहुत अच्चे से समझ आया होगा अगर कोई problem होती है तो आप comment कर सकती है और वो हमसे पूछ सकती है ठीक है अब हम आगे next class में मिलेंगे तब तक के लिए आप स्वस्त रहिए खुश रहिए थैंक यू